तो दोस्तों संडे आ चुका है तो इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स के अपडेट लेकर फिर एक बार आपके सामने हाजिर हुआ हूं। दोस्तों इस बार थोड़ा डिले चल रहा है, थोड़ा नहीं कहूंगा बहुत ही डिले चल रहे हैं वीडियोस। इसका रीजन अभी रिसेंटली हमने bajaj re जो Electric Auto Rickshaw है उसका real world driving range check करने के लिए हैदराबाद शोरूम पे पहुंचे थे। फुल चार्ज करके ना जीरो तक लेके आने तक हमारा जान निकल गया है और इतना रेंज निकल कर आया है दोस्तों, एक्सपेक्ट भी नहीं करा था। और कंपनी जो बताती है और रियल वर्ल्ड में जो रेंज निकल कर आता है ना, स्लाइटली थोड़ा डिफरेंट है, लेकिन जो रेंज हमने निकाला है फुल चार्ज से जीरो परसेंट तक बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों। आप भी अगर Electric Auto Rickshaw लेना चाह रहे हैं तो आपके मन में एक ख्याल रहता है कि रेंज उतना निकल कर आएगा या नहीं, कहीं बीच में ड्रॉप होगा, रेंज एग्जैक्ट ही रहता है ना दोस्तों, वो वो ख़त्म हो जाने वाला है वो वीडियो देख के। तो ये, ये हफ्ते के अंदर ही आने वाला है वीडियो, तो वो वीडियो मत मिस करना, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और पहले से ही आप Auto rickshaw ले के रखे हैं या लेने वाले हैं तो वो वीडियो देख लेना। रेंज के बारे में जितना भी डाउट होते हैं ना आपको ख़त्म हो जाएंगे। रियल वर्ल्ड में हमने चेक किया, पूरा हैदराबाद शहर फिरे हैं, अरे बाप रे बैटरी ख़त्म ही नहीं हो रही, हम तो थक गए हैं। मैं तो समझता हूँ जिस तरह से एक Auto rickshaw लेने के बाद ड्राइवर चलाते हैं दिन भर, उसी तरह से हमने चलाया है। उसके अंदर हम लगेज भी स्टोरेज भी डाले थे, तीन पैसेंजर और ड्राइवर भाई पूरे चार जन ट्रैवल किए थे, कई जगह रुके थे। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, वो वीडियो ज़रूर देख लेना। और अभी रिसेंटली चैनल पे बजाज कार्गो ई टेक ट्वेल्व पॉइंट ओ जो Auto rickshaw है उसका वीडियो डिटेल में एक्सप्लेन किया हूँ, वो वाली वीडियो जरूर देख लेना रियल ग्राउंड में जाके। और उसके अंदर ना हमने वन टन के जी तक पेलोड कैपेसिटी डालने की कोशिश की है और इतना अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के दिया है ना दोस्तों, सच में कहूँगा बहुत ही इंटरेस्टिंग था। अगर आपके मन में कोई भी ख्याल होता है रियल वर्ल्ड में, मैं तो ये भी चेक किया हूँ कि जो वाटर बॉटल डाले हैं हम कार्गो Auto rickshaw के अंदर, फोर्टी वाटर बॉटल डाले हैं, तो एक वाटर बॉटल का कितना वेट होता है वो भी वहाँ पे डिस्प्ले किया हूँ। तो रियल में जितना रेंज निकल के आना है, जितना रेंज हम डालते हैं वो रेंज वहाँ पे डाला हूँ। तो पूरा प्रैक्टिकल वे में मैं ट्राई किया हूँ, क्योंकि हम यहाँ पे थियोरेटिकली बहुत सारे बातें आपको बताता हूँ इंटरेस्टिंग Auto rickshaw के बारे में, लेकिन रियल ग्राउंड में जाने के बाद भी उतना ही इंटरेस्टिंग से आपको वो वाली वीडियो देने की कोशिश की है। तो वो वाली वीडियो भी जरूर देख लेना अगर आप कार्गो Auto rickshaw लेने वाले हो तो। अगर पैसेंजर Auto rickshaw लेने वाले हो तो थोड़ा वेट कर लीजिए, ये वीक के अंदर ही बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाले हैं, तीन चार वीडियोस आने वाले हैं, वो वीडियो मत मिस करना। तो रही बात Auto rickshaw के न्यूज़ के बारे में, तो वीडियो में आगे जानेंगे। जाने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार आते हैं चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। इसी तरह से इंटरेस्टिंग Electric Auto Rickshaw के वीडियोस आपको डेली मिलते रहेंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं हमारी पहली न्यूज़ से। तो दोस्तों देखो, अभी तक ना तीन दिन खत्म हो चुके हैं नवंबर महीने के, तो अक्टूबर की सेल्स लिस्ट आना बाकी है हमें। तो अभी सेल्स लिस्ट हमारी थ्री व्हीलर्स की क्यों लेट होती है वो भी बता देता हूं दोस्तों। सेल्स लिस्ट हर महीने पहले दिन ही आ जाती है, पहले तारीख को ही आ जाती है, लेकिन हमारे दो कैटेगरी है, एक e rickshaw L three category और एल फाइव कैटेगरी। तो दोनों कैटेगरी अलग होते हैं और दोनों को डिवाइड करना होता है। और दोनों में अब एल फाइव भी लेते हैं तो उसके अंदर पैसेंजर अलग होता है, फिर कार्गो अलग होता है। तो ये सभी नंबर्स आने के लिए ना थोड़ा डिले हो जाता है हर महीने, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा और थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना, डिटेल में वीडियो मिल जाएगी। अगर आप चाहते हैं हर महीने फर्स्ट तारीख को ही टॉप टेन लिस्ट चाहिए तो जिसके अंदर हम e rickshaw कंपनी को मिलाकर रहेंगे, एल फाइव और एल थ्री दोनों मिला के रहेंगे। तो मुझे लगता है मेरे को तो separate category wise L three L five के ही वीडियो बनाना चाहिए, जो हमें एग्जैक्ट नंबर से निकल कर आते हैं। वैसे हम ज़्यादातर auto rickshaw की बात करते हैं तो वे वैलिड रहेगा। तो चलो टोटल बता देता हूँ, अभी टोटल सेल्स तो आ चुकी है तो टोटल सेल्स बता देता हूँ। तो October महीने में पिछले महीने से कंपैरिजन करेंगे तो बहुत ही अच्छी सेल हुई है। टोटल Electric Three wheeler की सेल्स की बात की जाए तो 65,728 यूनिट की सेल हुई है और सितंबर महीने में 62,898 यूनिट की सेल हुई थी। डिफरेंस देखा जाए तो 2130 यूनिट की ज्यादा सेल देखने को मिली है October महीने में और ग्रोथ देखा जाए तो 4.4 परसेंटेज की ग्रोथ मिली है October महीने में। तो दोस्तों रैपिडो और indofast energy इन दोनों ने पार्टनरशिप किए है। ये दोनों के पार्टनरशिप में आने वाले 24 महीनों में across India 10,000 electric three wheelers को लॉन्च करने वाले हैं स्वैपेबल बैटरी के साथ। वैसे indofast energy नई कंपनी नहीं है, इंडियन ऑयल और सन मोबिलिटी जो कि Electric Three wheeler को स्वैपेबल बैटरी ऑफर करता है, तो ये दोनों का जॉइंट वेंचर ही है indofast energy. तो indofast energy अभी रैपिडो प्लेटफॉर्म के ऊपर अपने स्वैपेबल बैटरी को इंटीग्रेट करेगा। तो इन दोनों के पार्टनरशिप में अभी दो साल के अंदर दस हजार से ज्यादा Electric Auto rickshaw को लेके आने वाले हैं स्वैपिंग बैटरी के साथ। इसके लिए इन्होंने अपे ई सी टी मैक्स को चुना है, जिसके अंदर स्वैपेबल बैटरी का ऑप्शन होता है, उसी Auto rickshaw को चुना है। इसके लिए इन्होंने 2023 में ही पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया था हैदराबाद, बेंगलुरु, दिल्ली के अंदर। तो ये सक्सेसफुल होने के बाद ही रैपिडो और इंडोफास्ट दोनों ने मिलकर अभी फिलहाल हैदराबाद और बेंगलुरु के अंदर इनके सर्विस शुरू कर रहे हैं। तो इन Auto rickshaw को चार्जिंग यानी स्वैपिंग बैटरी प्रोवाइड करने के लिए इंडोफास्ट हैदराबाद के अंदर 100 चार्जिंग स्टेशन लगाने वाला है और बेंगलुरु के अंदर 200 से भी ज्यादा चार्जिंग स्टेशन लगाने वाला है इस साल दिसंबर खत्म होने तक। तो जितना ज्यादा चार्जिंग स्टेशन अवेलेबल होंगे उतना ही आसान होगा और रेंज एग्जैक्टली है ना वो खत्म होने वाली है Electric Three wheelers के लिए। वैसे फिक्स बैटरी के अंदर भी कुछ कम नहीं निकल कर आ रहा है, तो फिक्स बैटरी लेना भी चाहते हैं तो आप बैटरी को ओन करेंगे, लेकिन स्वैपिंग बैटरी का जो Auto rickshaw लेते हैं तो उसके अंदर आपको ऑटो के लिए ही पैसा पे करना होता है, बैटरी तो सर्विस मिलती है, जब भी स्वाइप करेंगे तब आपको एक सब्सक्रिप्शन या स्वाइप पे आपको पे कर सकते हैं। तो दोनों में भी अपना ही फायदा है। बैटरी अगर स्वैपेबल लेंगे तो आपको उसकी वारंटी या उसका मेंटेनेंस का कोई भी खर्चा नहीं आने वाला है। अगर फिक्स बैटरी लेंगे तो आप एक बार बैटरी और Auto rickshaw ले लेंगे तो बार बार आपको पे करने की जरूरत नहीं होती है, आप घर पे ही चार्ज करके इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों के अंदर अलग अलग फायदे हैं, अगर वो फायदे आप जानना चाहते हैं तो पहले से वीडियो बना के रख चुका हूँ, वहाँ पे जाके आप देख लेना। फिर भी आपको लेटेस्ट वीडियो चाहिए तो जो एग्जैक्टली अभी स्वैपिंग पे कितना चार्ज हो रहा है वो सब कुछ, तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछ लेना, उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो लेके आने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों अगली खबर निकल कर आती है Electric Auto Rickshaw के Resale को लेकर। अभी तक इसके लिए कोई भी मेजर प्लेटफॉर्म अवेलेबल नहीं है, लेकिन विद्युत ने पहला कदम रखा है। ये अभी तक battery as a service provide करते थे। अगर कोई भी Auto Rickshaw लेना चाहते हैं तो सिर्फ बॉडी के लिए कुछ डाउन पेमेंट वगैरह पेमेंट करना होता था और बैटरी का मेंटेनेंस, इंश्योरेंस सब कुछ यही देख लेते थे और बैटरी का जो अमाउंट है और मंथली या किलोमीटर पे ये पे करना होता था और फाइनल जो पेमेंट खत्म होने के बाद बैटरी आप ओन कर सकते हैं। तो इस तरह के काफी सारे सर्विस ये प्रोवाइड कर रहे थे, लेकिन अभी इन्होंने Electric Auto Rickshaw के लिए एक नया सर्विस ओपन किया है। अगर आप कोई भी Auto Rickshaw आपके पास है इलेक्ट्रिक की तो आप बेचना चाहते हैं तो इनको कांटेक्ट करना होता है और कांटेक्ट करने पर कंपनी से ही दो बंदे आते हैं और आपके Auto Rickshaw के कंप्लीट डिटेल इंस्पेक्शन करने वाले हैं, जिसके हिसाब से ये रिपोर्ट बनाने वाले हैं। इस इंस्पेक्शन में बैटरी का परसेंटेज, बैटरी की लाइफ, Auto Rickshaw का रेंज और बैटरी कितने साल चलने वाली है, सब कुछ डिटेल रिपोर्ट बना के ये देने वाले हैं। और इस रिपोर्ट के हिसाब से ये रेट डिसाइड करके शायद बता सकते हैं। अगर आप उस प्राइस पे बेचना चाहते हैं तो ये आगे उस डाटा को लेकर बायर के पास जाएंगे और बायर ओके होगा तो आपकी Auto Rickshaw उनको सेल कर देंगे और इस बीच कुछ कमीशन वगैरह होगा शायद। अगर आपको डिटेलली जाना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताना, मैं भी कंपनी के कोई भी कांटेक्ट करते हैं तो उनके साथ मिलकर हम डिटेल वीडियो बना के आपको देंगे। तो दोस्तों इसके अंदर दोनों का फायदा है। बेचने वाले को अभी एग्जैक्टली कहाँ बेचना है नहीं पता है, तो अभी Electric Auto Rickshaw खरीदें तो बस उसको इस्तेमाल ही करना पता है। अगर आपके ज़रूरत पे बेचना भी होगा, आपको नहीं अपग्रेड करना होगा तो आपको एग्जैक्टली नहीं पता है किस तरह से बेचना है, ये वो सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं। और खरीदने वाले को भी बहुत ही फायदेमंद हो सकता है, क्योंकि इन ये जो रिपोर्ट बना रहे हैं ना, जिससे आपको एग्जैक्टली पता चलेगा Auto Rickshaw की बैटरी कितनी लाइफ देने वाली है। और इसके बीच में एक कंपनी Auto Rickshaw के रिफर्बिश भी ऑफर कर रही है, तो जो Auto Rickshaw आप सेल करना चाह रहे हैं तो उसके अंदर जो भी कमी होगी उसको रिफर्बिश करके बायर को बेचने वाली है। और साथ ही साथ बैटरी के ऊपर एक्सटेंडेड वारंटी भी ये कंपनी से बात करके प्रोवाइड करने वाले हैं और आरटीओ के डॉक्यूमेंटेशन वगैरह यही जिम्मेदार ले रहे हैं। अभी फिलहाल इस तरह से चल रहा है। अभी तक हमने कई सारे कार या टू व्हीलर्स के जो Resale पॉइंट्स होते हैं, डीलरशिप होते हैं, वो देखे हैं। पहले गाड़ी खरीद के अपने पास रखते हैं और बाद में बायर को बेचते हैं अपने फायदे पे। लेकिन ये अभी उस तरह के सर्विस ऑफर नहीं कर रहे हैं। जो भी बेचना चाहते हैं तो उनके पास से पहले जो भी रिपोर्ट्स जनरेट करेंगे और वो ऑटो वहीं पे होगी। अगर उसके अंदर कुछ भी रिफ्रेश भी वगैरह करना हो तो वो करने के बाद ही बायर को बेचेंगे। उसके बाद आपका अमाउंट आपके पास आएगा, आपकी ऑटो आपके पास आएगी, मतलब खरीदने वाले के पास ऑटो जाएगी, बेचने वाले के पास पैसे जाएगी। ये एक बेहतरीन कदम है मेरे ओपिनियन में, क्योंकि अभी तक एग्जैक्टली नहीं पता है किस तरह से आपको सेल करना है एक Electric Auto Rickshaw. और एक बात दोस्तों, ये कंपनी अभी एल फाइव Auto Rickshaw जो कि पैसेंजर भी हो या कार्गो, ये दोनों के अंदर डील कर रही है। एल थ्री को तो इन्होंने अभी कोई बात नहीं की है। ये बता रहे हैं कि ज्यादातर एल थ्री के अंदर रजिस्ट्रेशन नहीं होते हैं और लीड एसिड बैटरी के साथ आते हैं तो वो ज़्यादा लाइफ टाइम नहीं होता है। तो कस्टमर को वैल्यू प्रोवाइड करने के लिए ये लिथियम आयन बैटरी और एल auto rickshaw के अंदर ही अभी फिलहाल इनकी सर्विस ऑफर कर रहे हैं। तो दोस्तों ये थे इस हफ्ते के Electric Three wheelers के अपडेट्स। वैसे दोस्तों आप bajaj re का रेंज टेस्ट की वीडियो के लिए जरूर इंतजार कर लेना, उसके लिए चैनल को जरूर Subscribe करके रख लेना। आपको एक वीडियो के अंदर दो फायदे होने वाले हैं, एक तो रेंज टेस्ट आपको रियल ग्राउंड में क्या चल रहा है, कितना रेंज निकल कर आया है वो पता चल जाएगा, लेकिन हैदराबाद का शहर में सभी विजिटिंग प्लेसेस आपको पता चलने वाले हैं, तो दो फायदे होने वाले हैं आपके, तो वो वीडियो के लिए जरूर इंतजार करना। एक और बात दोस्तों, Three-wheeler कैटेगरी के अंदर अपना ही एक लौता चैनल है पूरे इंडिया के अंदर, सिर्फ Three-wheeler की बात करता है, तो आपका थोड़ा सपोर्ट और मिल जाता ना तो और स्पीड से हम Videos लेके आने वाले हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग Videos लेके आने वाले हैं। मैं भी आगे बहुत ही जितने भी Electric Three wheeler की कंपनी है उन सभी के साथ कोलैबोरेशन करने की कोशिश करेंगे, तो उसके लिए आपका थोड़ा सपोर्ट चाहिए। तो आप वीडियो को देखने के बाद चैनल को जरूर Subscribe करके रख लेना। इस चैनल के ऊपर सिर्फ Electric Three wheeler की ही बात होने वाली है और वीडियो भी आने वाले हैं। आपका कोई भी मन में ख्याल है, कोई भी डाउट है Three-wheeler के रिगार्डिंग, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, और तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई Electric Auto rickshaw के साथ। Until then, bye bye and see you soon.